Okay guys, today we are going to start exercise 6.3। 6.3 में हम Triangle की एक और प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो बहुत से बच्चों को हो सकता है ये प्रॉपर्टी मालूम हो, क्योंकि छोटी क्लास में भी आप ये चीज़ पढ़ के आए हैं। ये प्रॉपर्टी क्या बोलती है, किसी भी एक Triangle के तीन एंगल का सम हमेशा 180 होता है। ठीक है, तो रैंडमली आप कोई भी Triangle पिक कर लीजिए, जब आप उसके तीनों एंगल्स का सम करेंगे तो आपको हमेशा 180 ही मिलेगा। ठीक है, इसको आप टेस्ट कैसे कर सकते हैं, देखिए एक रैंडमली कोई एक पेपर पे एक Triangle बना लीजिए और उसकी कटिंग कर लीजिए, फिर उस पेपर को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, फिर उस Triangle को इस तरह से तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए। क्लियर है? और हर एक एंगल को, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री को इस तरह से यहाँ पे जैसे दिखाया उस तरह से रखिए। और जब आप उनको इस तरह से रखेंगे तो वो एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, और अपने को मालूम है एक स्ट्रेट लाइन पे एंगल कितना होता है, 180 डिग्री का। तो यहाँ पे जो स्ट्रेट लाइन बन रही है वो एक्चुअली में क्या है, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री, इनका सम है। तो इससे क्या प्रूफ होता है कि एक Triangle में हमेशा तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। क्लियर है? और सेम चीज़ आप दूसरे तरीके से भी टेस्ट कर सकते हैं। कैसे? आप तीन एकदम आइडेंटिकल यानी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स, यानी एग्जैक्टली एक जैसे, तो आपने तीन ट्रायंगल्स बना लिए एग्जैक्टली एक जैसे, फिर उनको अरेंज कीजिए आप। देखिए कैसे अरेंज करेंगे। ये फर्स्ट Triangle हो गया, ये सेकेंड Triangle हो गया, ये थर्ड Triangle हो गया। ठीक है, तो फर्स्ट Triangle से एंगल थ्री, सेकंड से एंगल वन और थर्ड से एंगल टू। यानी कहने का मतलब है कि तीनों ट्रायंगल्स में से एक एक एंगल आपने लिया और एक कॉमन पॉइंट पे मीट करवा दिए। तो आप देखेंगे अगेन एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म हो रही है। तो सेम ही काम किया है जो अपन ने पिछले वाले फिगर में किया था। ठीक है, वहाँ पे अपन ने एक Triangle के तीन टुकड़े कर लिए थे, यानी तीनों एंगल्स अलग अलग निकाल लिए थे और उनको एक कॉमन पॉइंट पे मीट करा दिया था। तो अपन ने देखा एक स्ट्रेट लाइन बन गई। अब यहाँ पे अपन ने तीन एग्जैक्टली एक जैसे Triangle बना लिए और हर एक Triangle का एक एक एंगल यूज़ कर लिया, तो भी अपने को क्या मिल रहा है, एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है। क्लियर है? और सेम चीज़ टेस्ट करने के लिए आपको एक तरीका और दे रखा है यहाँ पे नीचे। क्लियर है? तो आप इस तरह से भी टेस्ट कर सकते हैं, बहुत ईजी है, जस्ट गो थ्रू इट, और जो जो स्टेप्स बताएं वो आप कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अपन क्या करते हैं, डायरेक्टली एग्जाम्पल्स पे जंप करते हैं। अब एग्जाम्पल से पहले इसका जस्टिफिकेशन भी है, तो ऑल्दो आई डोंट थिंक कि एग्जाम में आता है, बट मेरे हिसाब से आपको मालूम होना चाहिए, तो एक बार फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, कैसे प्रूव कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है, मैथमेटिकली। देखिए, एक Triangle लिया मैंने ए बी सी, उसके तीन एंगल्स हैं, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री। अब उसके बाद मैंने क्या किया, साइड बी सी को एक्सटेंड किया। तो जब मैंने साइड बी सी को एक्सटेंड किया तो एक एक्सटीरियर एंगल फॉर्म हुआ, जिसको मैंने बोला एंगल फोर। अब देखिए एंगल फोर के एडजेसेंट एंगल है एंगल थ्री, तो इंटीरियर अपोजिट एंगल्स कौन से हुए, एंगल 1 एंड एंगल 2। और अभी पिछली एक्सरसाइज में मैंने ये प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि एक्सटीरियर एंगल का मेजर कितना होता है, sum of two opposite interior angles. तो इससे मैं क्या बोल सकता हूँ, इससे मैं बोल सकता हूँ कि angle 1 plus angle 2 will be equal to angle 4। अगर आपको ये प्रॉपर्टी नहीं पता तो एक बार प्लीज़ पीछे वाली एक्सरसाइज गो थ्रू कीजिए। देखिए यहाँ पे मैंने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी की हेल्प से 1 प्लस 2 इक्वल्स टू 4 बोल दिया। क्लियर है? अब ऊपर वाली इक्वेशन में मैं क्या करता हूँ, एंगल 3 दोनों साइड ऐड कर देता हूँ, यानी adding angle 3 both the side. तो 1 प्लस 2, अब एंगल 3 ऐड कर दिया तो 1 प्लस 2 प्लस 3, तो यहाँ पे तो हो गया 1 प्लस 2 प्लस 3 और इधर हो गया 4 प्लस 3। अब एक चीज़ देखिए फिगर में, 4 प्लस 3, आपको फिगर दिखाता हूँ वापस, ज़रा देख के बताइए क्या 4 प्लस 3 एक स्ट्रेट लाइन है कि नहीं है। ठीक है, और अगर ये एक स्ट्रेट लाइन है तो ये 180 डिग्री है, तो 4 प्लस 3 मैं नेक्स्ट स्टेप में 180 डिग्री लिख सकता हूँ, तो वही मैंने किया है। ठीक है, तो यहाँ पे 4 प्लस 3 की जगह मैं 180 लिख दूंगा। मेरा क्या इक्वेशन बन जाएगी, 1 प्लस 2 प्लस 3 इक्वल्स टू 180 डिग्री। और 1 प्लस 2 प्लस 3 जब 180 डिग्री हो गया तो 1 2 एंड 3 क्या है, उस Triangle के तीनों एंगल्स हैं। तो इससे क्या प्रूफ हो गया कि तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। क्लियर है? ओके, अब पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर 2। एग्जाम्पल नंबर 2 में देखिए आपको एक फिगर दे रखा है 6.18। यहाँ पे आपको एंगल पी का मेजर निकालना है। तो देखिए क्या लगाएंगे आप, एंगल सम प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे। तो आपने लिखा by angle sum property of triangle measure of angle P plus 47 plus 52, क्योंकि तीन एंगल्स क्या हैं, एक 47 है, एक 52 है और एक का अपने को मेजर निकालना है। इन तीनों को अपन ने सम किया और किसके इक्वल रख दिया, 180 के इक्वल रख दिया। तो जब इसको मैंने सॉल्व किया तो देखिए 47 इधर प्लस है, उधर जाके माइनस होगा, 52 भी उधर जाके माइनस होगा, तो दोनों इधर जाके सब्ट्रैक्ट हो गए। अब देखिए माइनस फोर्टी सेवन माइनस फिफ्टी टू, तो माइनस माइनस है तो दोनों ऐड होंगे और साइन माइनस का आ जाएगा, तो ये हो गया माइनस नाइन्टी नाइन। तो 180 में से जब 99 मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे मिला 81। तो मेजर ऑफ एंगल पी मेरा क्या हो गया, 81 डिग्री। क्लियर है? ओके, तो अब एक्सरसाइज 6.3 स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में देखिए हर एक केस में आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आपको कुछ नहीं करना, हर एक क्वेश्चन में just angle sum property apply करनी है। देखिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट, देखिए तीन एंगल्स हैं, तीनों एंगल का सम क्या होगा, 50 plus 60 plus x equals to 180 degree. ठीक है, मैं आपको यहाँ पर डायरेक्ट कर रहा हूँ, आपको एग्जाम में प्रॉपर स्टेटमेंट लिख के करना है। ठीक है, यहाँ पे आप ब्रैकेट में रीजन लिखेंगे आप बाय एंगल सम प्रॉपर्टी। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप में देखिए इसको इसको राइट हैंड साइड शिफ्ट करेंगे तो x की क्या वैल्यू हो जाएगी, 180 माइनस 50 माइनस 60।
तो देखिए ये हो जाएगा हंड्रेड एंड एट्टी, फिफ्टी और सिक्सटी कितना होता है हंड्रेड एंड टेन, साइन नेगेटिव, तो hundred and eighty minus hundred and ten, तो ये आपको देगा सेवेंटी डिग्री। क्लियर है? अगर चाहिए तो आप इसको यहाँ पे भी ऐड करके फिर शिफ्ट कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे, fifty plus sixty hundred and ten, hundred and ten plus x equals to one eighty, x की वैल्यू हो जाएगी one eighty minus hundred and ten, तो अगेन आपको सेवेंटी मिलेगा। क्लियर है? ओके, अब पिक करते हैं सेकंड वाला पार्ट। देखिए एक थर्टी डिग्री है और यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का साइन है, दैट मीन्स ये क्या हो गया, नाइन्टी डिग्री हो गया। तो देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी अप्लाई कीजिए, स्टेटमेंट लिखेंगे आप प्रॉपर, ठीक है, ninety plus thirty plus x equals to one eighty degree. Ninety plus thirty कितना देगा आपको वन ट्वेंटी, तो one twenty plus x equals to one eighty, one twenty right hand side shift होगा, x equals to one eighty minus one twenty which is sixty, x की वैल्यू आ गई सिक्सटी डिग्री। क्लियर है? ओके, थर्ड पार्ट पिक करते हैं। अगेन सेम चीज़ अप्लाई करनी है, thirty plus hundred and ten plus x equals to one eighty. तो देखिए thirty plus hundred and ten ये हो गया one forty, one forty plus x equals to one eighty. Next step में वन फोर्टी उधर जाएगा तो one eighty minus one forty, तो ये आपको देगा फोर्टी डिग्री, तो एक्स की वैल्यू हो गई फोर्टी डिग्री। फोर्थ पार्ट पिक करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक एंगल की वैल्यू दे रखी है और बाकी दो की आपको निकालनी है, बट अच्छी चीज़ क्या है कि बाकी दोनों एक्स हैं यानी इक्वल हैं। क्लियर है? आपको कुछ नहीं करना, वही थ्योरम अप्लाई करनी है, कौन सी, एंगल सम प्रॉपर्टी की। तो ये हो जाएगा x plus x plus fifty equals to one eighty. तो देखिए एक्स प्लस एक्स यानी ये दो एंगल्स तो ये हो गए और ये तीसरा एंगल, इनका तीनों का सम मैंने वन एट्टी कर दिया बाय एंगल सम प्रॉपर्टी। तो ये एक्स प्लस एक्स हो गया टू एक्स, तो two x plus fifty equals to one eighty. और फिफ्टी को उस तरफ ले जाइए तो two x equals to one eighty minus fifty, तो आपको देगा वन थर्टी। टू एक्स की वैल्यू हो गई वन थर्टी। अब देखिए टू यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो उधर जाएगा तो डिवाइड करेगा वन थर्टी को, तो एक्स हो जाएगा one thirty divide by two. तो जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी सिक्सटी फाइव। ठीक है, यानी ये एंगल भी सिक्सटी फाइव डिग्री है, ये एंगल भी सिक्सटी फाइव डिग्री है। तो इस तरह से अपन ने Triangle के तीनों एंगल्स फाइंड कर लिए। ओके, अब पिक करते हैं फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट देखिए तीनों एंगल्स क्या हैं, एक्स है। ठीक है, तीनों एंगल्स इक्वल हैं, दैट मीन्स equilateral triangle है। और equilateral triangle में एंगल्स कितने होते हैं, सिक्सटी डिग्री के होते हैं सारे। ठीक है, बट यही चीज़ अपन देखिए फाइंड कैसे करेंगे, x plus x plus x equals to one eighty degree. तीनों एंगल्स का मैंने सम किया और वन एटी डिग्री के इक्वल रख दिया। तो x plus x plus x ये हो गया three x, three x equals to one eighty degree. अब देखिए थ्री नेक्स्ट स्टेप में नीचे की तरफ जाएगा, एक्स हो जाएगा वन एट्टी डिवाइड बाय थ्री।
तो 180 डिवाइड बाय थ्री आपको क्या देगा, ये आपको देगा 60 डिग्री। तो एक्स की वैल्यू हो गई 60 डिग्री, यानी तीनों एंगल्स की वैल्यू क्या हो गई 60 डिग्री, और ये हो गया एक equilateral triangle. अब देखिए सिक्स पार्ट, सिक्स पार्ट में देखिए ये वाला है 90 डिग्री, आप 90 डिग्री का साइन देख सकते हैं यहाँ पे, और बाकी जो दो एंगल्स हैं वो एक्स के फॉर्म में दे रखे हैं आपको। तो देखिए x plus two x plus ninety equals to one eighty degree, तो 90 को उस तरफ ले जाते हैं और x प्लस टू एक्स करेंगे तो थ्री एक्स, तो three x equals to one eighty minus ninety, तो थ्री एक्स क्या हो जाएगा आपका 90 डिग्री, क्योंकि वन एट्टी माइनस नाइन्टी आपको देगा 90। अब 3 क्योंकि मल्टीप्लाई है तो नीचे की तरफ जाके डिवाइड होगा, तो एक्स हो जाएगा 90 अपॉन थ्री, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी 30 डिग्री। ठीक है, एक्स अगर 30 है तो टू एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा 60 डिग्री, इसका डबल। तो देखिए ये हो गया 30 डिग्री, ये हो गया 60 डिग्री और ये 90 डिग्री। क्लियर है? ओके, अब पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन 2 के फर्स्ट पार्ट में देखिए Triangle की एक साइड को एक्सटेंड किया हुआ है और एक एक्सटीरियर एंगल फॉर्म हो रहा है, और फिर उस एक्सटीरियर एंगल की हेल्प से और एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से, दोनों की हेल्प से अपन एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। देखिए कैसे, 120 एक्सटीरियर एंगल है, इसका एडजेसेंट एंगल वाई है, तो इंटीरियर अपोजिट एंगल्स कौन से हो गए, ये दोनों, यानी इन दोनों का सम 120 के इक्वल होगा by the exterior angle property जो अपन ने पिछली एक्सरसाइज में पढ़ी थी। तो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी की हेल्प से मैं क्या लिखता हूँ, x plus fifty equals to one twenty degree. तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी इसमें, 120 minus fifty, x equals to seventy degree. ठीक है, तो मैंने एक्स की वैल्यू निकाल दी, तो ये हो गया मेरा 70 डिग्री। अब देखिए इस Triangle के अंदर आपको दो एंगल्स मालूम है, जब दो एंगल्स मालूम होते हैं तो तीसरा एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से बड़े इजीली निकाला जा सकता है। देखिए कैसे, 70 जो कि एक्स था प्लस 50 जो कि एक गिवन है plus y equals to 180 degree. इन तीनों का मैंने सम कर लिया और बाय एंगल सम प्रॉपर्टी उनको 180 के इक्वल रख दिया। यहाँ पे कहीं पे भी मैं स्टेप्स नहीं लिख रहा, बट आपको एग्जाम में स्टेप्स लिखने हैं, ठीक है, या फिर प्रॉपर्टी का एटलीस्ट नाम तो मेंशन करना ही करना है। तो देखिए 70 प्लस 50 होगा 120, तो 120 plus y equals to 180, 120 उधर जाएगा तो हो जाएगा 180 माइनस 120, तो y की वैल्यू आ जाएगी 60 डिग्री। तो मैंने x की वैल्यू भी निकाल दी और y की वैल्यू भी निकाल दी। अब एक चीज़ और ऑब्जर्व कीजिए, मैं y की value without angle sum property भी निकाल सकता था। कैसे, देखिए इन दोनों एंगल्स का सम y plus one twenty ये होगा 180। रीज़न, ये एक स्ट्रेट लाइन पे है, ठीक है, तो आप इस तरह से भी कर सकते थे direct y plus one twenty equals to one eighty, और आप यहाँ पे रीज़न क्या लिखते, लीनियर पेयर। क्लियर है, जब ब्रैकेट में सिंस करके since these are linear pair, फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाता 180 माइनस 120, तो आपको क्या मिलता, अगेन 60 मिलता। तो तरीके डिफरेंट भी हो सकते हैं, बस सही तरीके से अप्लाई करेंगे तो आंसर हमेशा सही आएगा। ओके, सेकंड पार्ट देखिए, अगेन आपको Triangle के दो एंगल्स निकालने हैं। तो देखिए एक Triangle में अगर एक एंगल मिसिंग है तो एंगल सम प्रॉपर्टी से निकाला जा सकता है, बट अगर दो एंगल्स मिसिंग है और दोनों के वेरिएबल फॉर्म्स अलग अलग हैं, देखिए ऊपर दो एंगल्स मिसिंग थे बट दोनों एक्स के फॉर्म में थे, बट यहाँ पे एक एक्स के फॉर्म में एक वाई के फॉर्म में, इधर भी एक एक्स के फॉर्म में था एक वाई के फॉर्म में था। तो इस केस में अपने को एडिशनल कुछ हेल्प चाहिए होती है। तो इस बार वो एडिशनल हेल्प कौन सा करेगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। देखिए कैसे 80 डिग्री और इस वाई को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, these both are vertically opposite angles, ठीक है, तो इसकी हेल्प से वाई की वैल्यू बड़े इजीली निकल जाएगी। वाई क्या होगा, 80 डिग्री। तो आप स्टेटमेंट लिखेंगे y equals to 80 degree, ठीक है, और ब्रैकेट में रीज़न क्या देंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल। क्लियर है। अब क्योंकि Triangle में तीन एंगल्स में से दो एंगल्स मुझे मालूम चल चुके हैं, तो मैं एंगल सम प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकता हूँ। देखिए 80 जो कि y था प्लस 50 जो कि गिवन है plus x equals to 180 degree. तो 80 प्लस 50 होगा 130, तो 130 plus x equals to 180 degree. तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 180 माइनस 130, तो x equal to 50 degree. Clear है, तो x की वैल्यू भी निकाल दी और y की वैल्यू भी निकाल दी। Make sense? Okay, third part देखिए। थर्ड पार्ट में अगेन आप देख सकते हैं कि एक्सटीरियर एंगल मिला हुआ है एक अपने को। एक्सटीरियर एंगल क्या है, x, ठीक है। तो देखिए x एक्सटीरियर एंगल है और इसका एडजेसेंट एंगल y है, तो इंटीरियर अपोजिट एंगल्स कौन से बचे, ये दो। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी अप्लाई करते वक्त अपन क्या करते हैं कि जस्ट उसका एडजेसेंट एंगल छोड़ के जो बाकी के दो बचे हुए एंगल्स होते हैं उनका सम करते हैं, और जो सम आता है वही मेजर होता है एक्सटीरियर एंगल का। तो इसकी हेल्प से मैं बोल सकता हूँ कि x का जो मेजर होगा वो 50 प्लस 60 होगा, यानी x equals to fifty plus sixty, और ब्रैकेट में आप रीज़न लिखेंगे एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। क्लियर है। तो देखिए x की वैल्यू क्या हो गई, 60 प्लस 50 110। क्लियर है, तो ये हो गई 110। अब देखिए आप क्या कर सकते हैं, अब आप x प्लस वाई कीजिए, ठीक है, और x प्लस वाई क्या है, लीनियर पेयर है। एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर अगर कोई दो एंगल्स बने हुए होते हैं तो उन्हें अपन लीनियर पेयर की हेल्प से 180 डिग्री बोल सकते हैं। तो मैं क्या बोलूँगा, x plus y equals to 180 degree, और ब्रैकेट में आप रीज़न लिखेंगे लीनियर पेयर।
अब क्योंकि मुझे x की वैल्यू मालूम है, देखिए x की वैल्यू मैं यहाँ से रिप्लेस कर देता हूँ, ये हो जाएगा hundred and ten plus y equals to one eighty degree. तो y की वैल्यू हो जाएगी hundred and eighty minus hundred and ten, ये 110 उधर जाएगा, सब्ट्रैक्ट होगा, तो y हो गया 70 डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से मैंने दोनों एंगल्स निकाल दिए। तो देखिए बाकी के बचे हुए पार्ट भी फटाफट कर लेते हैं। फोर्थ पार्ट में देखिए अगेन दो एंगल्स मिसिंग है और एक x की फॉर्म में है, एक y की फॉर्म में है। एडिशनल हेल्प अपने को क्या मिल रही है, वर्टिकल अपोजिट एंगल्स की। देखिए कैसे, यहाँ पे ये दोनों एंगल्स क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, तो एक 60 है तो दूसरा भी 60 हो जाएगा। इसकी हेल्प से मैंने x की वैल्यू निकाल ली, तो आप लिखेंगे x इक्वल टू सिक्सटी और ब्रैकेट में रीज़न आएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। क्लियर है। अब क्योंकि Triangle में मुझे दो एंगल्स मालूम है तो तीसरा एंगल एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से निकाला जा सकता है। देखिए कैसे, थर्टी प्लस एक्स, एक्स की जगह अब मैं 60 लिख सकता हूँ, plus y equals to one eighty degree, तो थर्टी प्लस सिक्सटी नाइन्टी, तो ninety plus y equals to one eighty degree, तो y की वैल्यू हो जाएगी हंड्रेड एंड एट्टी माइनस नाइन्टी, तो y will be ninety degree. ठीक है, इजी। अब देखिए फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट में भी देखिए तीनों एंगल मिसिंग है, दो तो x की फॉर्म में है और एक y की फॉर्म में है, यानी दो वेरिएबल है। तो जब तक दो वेरिएबल हैं तो मेरा काम हो सकता है। लेट्स सी, देखिए यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स का रूल अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, एक 90 है तो दूसरा भी 90 हो जाएगा, तो y की क्या वैल्यू आ जाएगी 90 डिग्री। तो ये हो गया 90 डिग्री और रीज़न आप यहाँ पे लिखेंगे। अब उसके बाद मैं Triangle में एंगल सम प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूँ, तो x plus x plus y equals to one eighty degree. तो x प्लस एक्स तो हो गया टू एक्स, और y की वैल्यू अभी मैंने निकाली है कितनी है 90 इक्वल्स टू one eighty degree. अब 90 को उधर शिफ्ट कीजिए तो two x equals to hundred and eighty minus ninety, two x हो गया आपका 90 डिग्री। अब 2 यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो नीचे जाएगा, तो x equals to ninety divide by two, तो आपको क्या देगा 45 डिग्री। तो ये भी 45 हो गया, ये भी 45 हो गया। ठीक है, तो तीनों एंगल्स की वैल्यू निकाल दी अपन ने। क्लियर है, ओके। अब पिक करते हैं लास्ट पार्ट। देखिए यहाँ पे कोई भी अपने को नंबर दिया ही नहीं है और फिर भी अपने को x और y की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए किस तरह से निकालेंगे, बड़े ध्यान से समझिएगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्लियर है। इसकी हेल्प से मैं बोल सकता हूँ कि x इक्वल्स टू वाई, या फिर ऐसे बोलिए कि y इक्वल्स टू एक्स। यानी कहने का मतलब ये है कि मैं x बोलूँ या y बोलूँ, दोनों की वैल्यू एक ही है। और सेम रूल यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है और यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है। यहाँ पे भी वर्टिकली अपोजिट एंगल का अगर मैं रूल अप्लाई करूँगा तो ये अंदर वाला एंगल ये भी x हो जाएगा और ये भी x हो जाएगा। ये देखिए बाहर वाला x है तो इसका वर्टिकली अपोजिट अंदर ये भी x हो गया, और यहाँ पे भी बाहर वाला x है तो इसके अंदर वाला भी x हो गया।
और क्योंकि ये y, इसको मैं x के इक्वल रख सकता हूँ, क्योंकि ये मैंने अभी अभी आपको बताया कि x इक्वल टू वाई है। इस तरह से मैंने क्या फाइंड किया कि इस Triangle के अंदर के जो तीनों एंगल्स हैं उनको मैं x बोल सकता हूँ। तो जब तीनों एंगल्स इक्वल हैं दैट मीन्स ये equilateral triangle है। तो वैसे तो मुझे ऑलरेडी मालूम है equilateral triangle में 60 डिग्री के एंगल्स बनते हैं, बट एग्जाम में मैं किस तरह से करूँगा, x plus x plus x equals to 180 degree. तो देखिए ये हो जाएगा three x equals to one eighty degree. तो जब थ्री उधर जाएगा तो x equals to one eighty divide by three, तो x की क्या वैल्यू आ जाएगी, 60 डिग्री। क्लियर है? तो आप ये चीज़ प्रॉपरली मेंशन करेंगे, यहाँ पे रीज़न मेंशन करेंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल, स्टेटमेंट्स लिखेंगे। ठीक है, मैं जस्ट आपको यहाँ पे कंसेप्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और ये जो कंसेप्ट्स हैं अभी तक जो अपन ने पढ़े हैं और या फिर इस चैप्टर में आगे भी जो अपन पढ़ेंगे, ये सारे कंसेप्ट्स आपके टिप्स पे होने चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होंगे आगे आने वाले क्लासेस में। तो जब आपकी टिप्स पे होंगे तभी आपके लिए हेल्पफुल होंगे। क्लियर है? तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो सकती है उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। And for any kind of doubt please let us know, we will try to help you out. Okay, see you in the next exercise.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.